अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to Sharel's kitchen. आज हम आपके साथ अपने किचन में बनाएंगे बिना झंझट, बिना मेहनत, सिर्फ 10 मिनट में सिर्फ एक आलू से pav bhaji. इसको हम और कोई सब्ज़ी से नहीं बनाएंगे, सिर्फ आलू से बनाएंगे और ये बहुत ही टेस्टी बनेगी और आप पहचान नहीं पाएंगे कि ये सिर्फ आलू से बनी है। तो चलिए हम अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने कढ़ाई चढ़ा दी जिसमें 2 टेबलस्पून ऑयल डाल दिया। इसमें 2 टेबलस्पून हम बटर डाल देंगे और अच्छे से इसको गरम कर लेंगे। बटर जब मेल्ट हो जाएगा तब हम इसमें आधी टीस्पून ज़ीरा डालेंगे और इसको फ्राई करेंगे चलाते हुए। अब इस टाइम पे हम इसमें क्वार्टर टीस्पून हींग डाल देंगे, डाइजेशन के लिए अच्छी होती है। 5 कलियां लहसुन, 2 हरी मिर्च और 1 इंच अदरक को हमने क्रश कर लिया था, ये भी डाल देंगे और मिक्स कर देंगे। दो प्याज को चॉप कर लिया था, ये भी डालकर अच्छे से हम मिक्स करते हुए इसको फ्राई करेंगे। तो हमें इसको ज़्यादा डार्क कलर नहीं करना है, बस हल्का सा ही फ्राई करना है। हल्का सा लाइट गोल्डन जब हो जाएगा तब हम इसमें 2 टमाटर डालेंगे। तो 2 बड़े साइज़ के टमाटर को चॉप कर लिया था, ये हम इसमें डाल देंगे और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। टमाटरों को मिक्स करने के बाद हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे ताकि टमाटर हमारे जल्दी से गल जाएं और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम मसाले मिलाएंगे। तो इसमें हम क्वार्टर टीस्पून हल्दी डाल देंगे और 1 टीस्पून इसमें हम धनिया पाउडर डाल देंगे। आधी टीस्पून भुना जीरा पाउडर डालेंगे और 1 टीस्पून हमें चिली पाउडर डाल देना है। अब मसालों को हम बहुत ही अच्छे तरह से मिक्स करेंगे। मिक्स करते हुए हमें मसालों को भी भूनना है। तो देखिए हमने मसालों को बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है। अब इस टाइम पे हमें इसको ढक देंगे और ढककर लो फ्लेम पर 2 मिनट के लिए पकाने के लिए छोड़ देंगे ताकि टमाटर भी गल जाए और मसाला भी भुन जाए। तो देखिए 2 मिनट के बाद मैंने इसको खोला। देखिए टमाटर भी हमारे अच्छे से गल चुके हैं और मसाला अच्छे से भुन चुका है। इस टाइम पे हम 2 टेबलस्पून टोमेटो सॉस डाल देंगे। इसको डालने से हमारी pav bhaji बहुत ही टेस्टी बनती है, तो इसको ज़रूर डालें और अच्छे से हम इसको मिक्स कर लेंगे। मसाला हमारा तैयार हो गया है। अब इसमें हम 4 से 5 उबले हुए आलू को डाल देंगे। हमने आलूओं को उबाल कर मैश कर लिया था। सारे आलू डालने के बाद हमें इसको मिक्स करना है। तो इस टाइम पे फ्लेम हमारी लो है और लो फ्लेम पर हम आलूओं को अच्छे से मसाले में मिक्स करेंगे। इससे हमारे आलू भी मिक्स हो जाएंगे और हमारे आलू भुन भी जाएंगे। तो बहुत ही अच्छी तरह से हमें मसाले में आलूओं को मिक्स कर लेना है।
तो देखिए, इस तरह से हमने आलूओं को बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब इस टाइम पे हम दो टीस्पून इसमें pav bhaji मसाला डाल देंगे। तो pav bhaji मसाला हम बाद में ही डालेंगे ताकि खुशबू इसकी बरकरार रहे। एक टीस्पून हम कसूरी मेथी को ऐसे मैश करते हुए डाल देंगे। बहुत ही अच्छा इसका टेस्ट आता है, इसको ज़रूर डालें। अब अच्छे से हम इसको मिक्स कर देंगे। देखिए, हमने इसको बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है। अब इसको हम पतला करेंगे तो इसके लिए हमें पानी डालना है। तो हम इसमें दो ग्लास पानी डाल देंगे। pav bhaji की कंसिस्टेंसी सही करने के लिए इसमें हमने दो ग्लास पानी डाल दिया है। आप अपने हिसाब से पानी डालें। जितने पानी में आपकी pav bhaji की कंसिस्टेंसी सही हो जाए, उतना पानी डाल देना है। अब देखिए, हमने पानी डालकर अच्छे से देखिए इस तरह से मैश करते हुए मिक्स कर लेना है। अब हम फुल फ्लेम कर देंगे और एक बॉईल लेंगे इसमें। और एक मैशर से इस तरह से हम मैश करेंगे, जो भी आलू के चंक्स दिख रहे हैं वो अच्छे से मैश हो जाएं। तो इस तरह से बहुत ही अच्छी तरह से हमें pav bhaji को मैश कर लेना है। अब मैश करने के बाद फ्लेम को एक बॉईल आने के बाद लो कर देंगे। देखिए, इस ये पकने लगा है। हम फ्लेम को लो कर देंगे और लो फ्लेम पर हम इसको पाँच मिनट के लिए धीमी आंच पे पका लेंगे। पाँच मिनट के बाद हम इसको खोलते हैं। इसमें आधा लेमन का जूस डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हमारी भाजी तैयार है। इसमें तड़के के लिए हमने दो टेबलस्पून ऑयल में एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च को डालकर फ्राई कर लेंगे। हल्का सा फ्राई करेंगे, बहुत ज़्यादा हमें नहीं फ्राई करना, नहीं तो मिर्च हमारी जल सकती है। बस जल्दी से हम इस तड़के को pav bhaji पे डाल देंगे। ये तड़का डालने से हमारी pav bhaji का कलर तो बहुत अच्छा आता ही है और टेस्ट भी बढ़ जाता है। तो इस तरह से ऑयल को हम फैला देंगे। अब गार्निश के लिए चॉप हरे धनिए से इसको सजा देंगे। हमारे pav bhaji की भाजी तैयार है। ऊपर से हम बटर इस पर रख देंगे, जिससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। हमारी pav bhaji तैयार है। अब हम पाव को सेकेंगे। तो हम बटर को गरम करके इस पे पाव सेकेंगे। बटर को अच्छे से डालकर मेल्ट कर लेंगे और तवे पे इस तरह से फैला देंगे। जब बटर अच्छे से मेल्ट हो जाएगा तब हम इसमें pav bhaji की थोड़ी सी भाजी डाल देंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे इस तरह से बटर में।
अब इस पर पाव ढक के हमें सेक लेना है। तो देखिए इस तरह से हमने पाव रखा और इसको हल्के हाथों से दबाते हुए सेक लिया है। देखिए अच्छा कलर आने के बाद इसको हम पलट देंगे। इसी तरह बाकी के पाव को भी हम सेक लेंगे। तो हमारी सिर्फ आलू की pav bhaji तैयार है। ये बहुत ही टेस्टी बनी है। आप इसको मेरे कहने से एक बार ज़रूर बनाएं। खाने से पता ही नहीं चलेगा कि ये सिर्फ आलू से बनी है और आपको मज़ा आ जाएगा। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि इसी तरह आपको मेरी रेसिपी की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। दुआओं में याद रखें। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।